नो हिंसा का आरोपी मोनु मानेसर पुलिस की गिरफ्त में है। नासिर और जुनायद हत्याकान में की गई है। साथ ही कई लोगों को गिरफ्तार भी किया गया था। हिंसा में बिट्टू बजरंगी का नाम भी सामने आया था। हाला कि बिट्टू बजरंगी को हर्याना पुलिस ने 22 अगस्त को गिरफ्तार कर लिया था। लेकिन मोनू फरार चल रहा था। हर्याना की ADG Law & Order ममता सिंग के मताबिक 28 अगस्त को मोनू मानेसर ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली थी। जिसमें ज्यादा से ज्यादा लोगों को शोभायातरा में आने के लिए कहा गया था। जांच में इस पोस्ट को भड़काव पाया गया। तो मोनू मानेसर की गिरफतारी के आदेश जारी किये गए। मोनू मानेसर पर नू हिंसा के अलावा नासिर जुनैद की हत्या और हर्याना के पटोडी में दंगे और हत्या की कोशिश करने का मामला दर्ज है। अब देखना है उस पर किया कार्रowa लवाई होती है। लेकिन सूत्रों के हवाले से खबर है कि मोनु मानेसर को हर्याना पुलिस ने IT Act की जमानती धाराओं में हिरासत में लिया है। इन धाराओं में आसानी से जमानत मिल जाती है। अब ये भी जान लीजिए कि आखिर ये मोनु मानेसर है कौन। मोनु मानेसर उर्फ मोहित यादव गुरु ग्राम के पास मानेसर गाउं का रहने वाला है बजरंग दल का सक्रिय कार्य करता है और बजरंग दल की गौ सनरक्षन टास्क फोर्स का प्रमुख है ये जानकारी उसने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर दे रखी है इसी अकाउंट पर वो गौरक्षा से जुड़े तमाम वीडियो पोस्ट करता है जुनैद और उसके चचेरे भाई नासिर पर गोह तसकरी का आरोप था 16 फरवरी को राजस्थान के भिवानी में दोनों के जले हुए शव बोलेरो कार में मिले थे भरतपुर पुलिस ने इस मामले में मोनू मानेसर और 21 अन्य लोगों के खिलाफ अफरन और हत्या का मामला दर्ज किया था भरतपुर में मोनू के खिलाफ नासिर और जुनैद की हत्या की धाराओं में केस दर्ज है वो इनकी हत्या का मुख्य साजिश करता है इस हत्याकान के बाद से ही मोनु माने सर फरार चल रहा था इस खबर पर अपनी डाय हमें जरूर बताएं बाकि देश और दुनिया से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें टीवी नाइन भारत वर्ष डिजिटल